Welcome to Doctor Easy Online Pharmacy classes. आज हम डिस्कस करेंगे ये Phenytoin के structure और IUPAC के बारे में। तो Phenytoin एक Anticonvulsant drug है। Phenytoin का नाम दो नामों से मिलकर बना है, फेनी प्लस टॉइन। यह है फेनी, फेनी वर्ड जो डिराइव्ड हुआ है फिनाइल से, और टॉइन वर्ड Hydantoin से। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे structure इसका। तो structure में Hydantoin का, Hydantoin का structure डिस्कस करते हैं। Hydantoin में जो होता है उसमें क्या होता है, दो नाइट्रोजन होती है। कितनी नाइट्रोजन होती है? दो, एक और दो, ठीक है, दो नाइट्रोजन हो गई। और साथ में इसमें क्या होता है, दो कीटोन ग्रुप होते हैं। कितने होते हैं? दो कीटोन ग्रुप होते हैं, ठीक है। ये हो गया Hydantoin का structure. अगर इसका नाम के बारे में करें, Hydantoin होता क्या है, इमिडाजोलिडीन टू फोर डाइऑन। देखिए कैसे इमिडाजोलिडीन क्या होता है, इमिडाजोलिडीन होता है, ये इमिडाजोल का पार्ट होता है। इमिडाजोल जब सेचुरेट हो जाता है तो उसे बोलते हैं इमिडाजोलिडीन, ठीक है। तो हम सबसे पहले इमिडाजोल, इमिडाजोलिडीन की बात करते हैं। यह है इमिडाजोलिडीन, ठीक है, दो नाइट्रोजन और ये फाइव मेंबर रिंग। अब बात करते हैं इमिडाजोल क्या होता है। इमिडाजोल होता है ये दो नाइट्रोजन, ठीक है, और फाइव मेंबर रिंग। लेकिन क्या होता है, ये अनसेचुरेटेड होता है। इमिडाजोल अनसेचुरेटेड फॉर्म होता है और इमिडाजोलिडीन सेचुरेटेड फॉर्म होती है, मतलब इसमें डबल बॉन्ड नहीं प्रेजेंट होते हैं। और हमें किसके डिस्कस करने हैं, इमिडाजोलिडीन हो गया। देखिए इमिडाजोलिडीन ये मेन दो नाइट्रोजन और फाइव मेंबर रिंग, एक दो तीन चार। नंबरिंग कर लीजिए, नंबरिंग करिए, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो क्या हो गया, वन टू थ्री फोर फाइव। तो नंबरिंग में क्या है, इमिडाजोलिडीन आपको समझ में आ गया हो जब ये सेचुरेटेड है, इसलिए इसे कहते हैं इमिडाजोलिडीन। देखिए इमिडाजोल ये है, इसमें डबल बॉन्ड होते हैं, फाइव मेंबर रिंग होता है, लेकिन जब ये सेचुरेटेड फॉर्म में होता है तब इसे इमिडाजोलिडीन बोलते हैं। तो इमिडाजोलिडीन हो गया। टू फोर डाइऑन क्यों, टू और फोर पे क्या है, कीटोन ग्रुप, इसीलिए टू फोर डाइऑन, ठीक है। तो समझ में आ गया Hydantoin क्या होता है। Hydantoin को फुल IUPAC name क्या होता है, इमिडाजोलिडीन टू फोर डाइऑन, ठीक है। अब बात करते हैं इसके structure. अब बात करते हैं इसके structure के बारे में। Structure में सबसे पहले हमें बनाना पड़ेगा Hydantoin. Hydantoin, Hydantoin को जैसे बनाया था पहले वैसे बना लेते हैं। ये है Hydantoin, ये देखिए, ये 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 हो गया आपका Hydantoin, ये क्या हो गया, Hydantoin, ठीक है। ये हो गया आपका Hydantoin, ये क्या हो गया, Hydantoin. अब हमें केवल क्या करना है, हमें क्या करना है, Hydantoin में, Hydantoin में दो फिनाइल ग्रुप लगाना, एक दो लगाना है। ये देखिए हमने क्या लगा दिया, फिनाइल मतलब बेंजीन रिंग, फिनाइल का मतलब क्या होता है, बेंजीन रिंग। देखिए ठीक है, दो बेंजीन रिंग लगा दिया। फिनाइल का मतलब क्या होता है, बेंजीन रिंग, दो बेंजीन रिंग हमने लगा दिया। तो ये हो गया आपका Phenytoin का structure, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके IUPAC की। IUPAC की बात करते हैं तो क्या होता है, नंबरिंग करते हैं, उससे पहले नंबरिंग कर लेते हैं। नंबरिंग के लिए स्टार्ट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच, one two three four five, ये फाइव, ठीक है। नंबरिंग हो गई। अब नंबरिंग हो गई, अब लिखते हैं IUPAC name. तो फाइव पे क्या है, दो, दो ये क्या है, ये हैं आपके फिनाइल, फिनाइल मतलब बेंजीन रिंग, क्या है, बेंजीन, बेंजीन वो भी कितनी, टू बेंजीन, ठीक है, दो बेंजीन हो गई। और बचा ये structure, ये क्या है आपका, ये जो बचा structure है Hydantoin है। तो बेंजीन कितने, दो बेंजीन किस पे है, फाइव पोजीशन पे, तो इनकी लिख दीजिए पोजीशन फाइव फाइव कॉमा फाइव, ठीक है, five comma five, five comma five हो गया। उसके बाद लिखिए दो बेंजीन है तो डाई और फिर फिनाइल, क्या लिखेंगे, फिनाइल, डाई फिनाइल, डाईफिनाइल हो गया, ठीक। और ये हो गया इतना पार्ट, फिफ्थ पोजीशन पे दो क्या लगे हैं, फिनाइल, इसलिए हो गया फाइव कॉमा फाइव डाईफिनाइल। उसके बाद ये बच्चा structure, इसका नाम क्या है, जो इतना बचा है उसका नाम है Hydantoin, उसका नाम है क्या, Hydantoin. तो Hydantoin लिख लीजिए, हाई Hydantoin, ये हो गया इसका IUPAC name एक तरीके से, ठीक है। सिंपल क्या है, फिफ्थ पोजीशन पे दो फिनाइल ग्रुप लगे हैं, फिफ्थ पोजीशन पे फाइव कॉमा फाइव डाईफिनाइल, बचा पार्ट Hydantoin. अब हम इसको दूसरी तरीके से कैसे लिख सकते हैं, दूसरी तरीके से, दूसरी तरीके से कैसे लिख सकते हैं, पहले जैसे लिखा था फाइव कॉमा फाइव डाईफिनाइल, तो पता ही है आपको, तो फाइव कॉमा, ये देखिए थोड़ा दिख नहीं रहा, फाइव कॉमा फाइव डाईफिनाइल, डाईफिनाइल, इतना तो वैसे ही लिख दिया सेम। अब क्या हमें लिखना है Hydantoin के बारे में। Hydantoin को हम दूसरा नाम क्या लिख सकते हैं, आपको मैंने बताया था अभी। Hydantoin का दूसरा नाम क्या है, इमिडाजोलिडीन टू फोर डायन। क्या है, इमिडाजोलिडीन टू फोर डायन। ये वहीं जाके लिख दीजिए, ये लिख देते हैं इमिडाजोलिडीन, ठीक है, इमिडाजोलिडीन ये रिंग है, ये इमिडाजोलिडीन रिंग हो गया, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच कार्बन का, ठीक है। और उसके बाद कीटोन किस पोजीशन पे है, two comma four, two comma four dione, di one लिख दो यहाँ पे, ठीक है, डाइऑन। तो समझ में आ गया क्या हुआ, कैसे लिखा। देखिए फाइव कॉमा फाइव, ये फाइव पे क्या है, दो फिनाइल ग्रुप, तो दो फिनाइल ग्रुप, इमिडाजोलिडीन ये है रिंग, और टू कॉमा फोर, टू और फोर फोर क्या है, कीटोन ग्रुप, तो डाई ऑन, ठीक है, ये हो गया structure. Thank you.